Hello guys, welcome back to my YouTube channel.
So so, आज हम सूप बनाने जा रहे हैं तो उसकी रेसिपी हम आपके साथ शेयर करेंगे। ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। ये विनेगर है सोया सॉस है चिली सॉस है। ये हम आपको डिटेल में दिखा रहे हैं। ये कॉर्नफ्लावर है। ये चिकन है जो हमने वॉश करके रखा है। ये स्पाइसेस है जो हम इसमें ऐड करेंगे।
नमक है, पिसा हुआ ज़ीरा है और काली मिर्च है, ठीक है। वन टेबल स्पून तीनों के, वन वन टेबल स्पून। ये भी इसके अंदर कम ज़्यादा आप बाद में भी कर सकते हैं, मैंने अपने हिसाब से इतने ही लिए थे। ये मटर हैं, ठीक है जी, और ये
ये कैरेट है जो हमने इसको चॉप करके कट करके रखा था।
आप ये भी कम डाल सकते हैं, मेरे से ना थोड़ी सी ज़्यादा डल गई थी फिर फिर जी आप थोड़ी सी इस, इसमें भी ना कम कर सकते हैं, ठीक है।
ये आप पर डिपेंड करता है कि आपने
ये एक हम
ये हमने एक पैन ले लिया और इसमें अब हमने चिकन ऐड किया।
एक पैन लिया है, ठीक है जी। चिकन अब हमने डाल लिया, उससे पहले वॉश करके रखा था। इसमें हम पानी ऐड करेंगे जस्ट उतना जिसमें ये डिप हो जाए, इतना ज़्यादा नहीं डालना, बस इतना नॉर्मल सा। इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। आप इस स्टेज पे ना मतलब कि नमक भी इसमें ऐड कर सकते हैं, ठीक है जी। ये
ये हमने चॉप की कैरेट ऐड किया इसमें।
उससे पहले ये फाइव मिनट तक ना ऊपर ही था फ्लेम पे, और ये उसके बाद ना ये अंदर चीज़ें ऐड कर रहे हैं,
अब हम इसमें ऐड करेंगे पीस पीसेस
मटर, ठीक है जी। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे।
मिक्स कर करें।
आप इसमें हड्डी वाला भी गोश्त ले सकते हैं, चिकन मीन्स, क्योंकि बाद में ना आप उसमें से निकाल देना, इसका ना टेस्ट बड़ा अच्छा आता है, इससे बस
विदाउट बोन्स भी ले बोनलेस भी ले सकते हैं और वो वाला भी ले सकते हैं।
जी। दस मिनट के लिए रख दिया था और उसके बाद इसके अंदर से ये निकाल लें चिकन के पीसेस, एक प्लेट में निकाल लें, ठीक है जी। और इसको उतनी देर के लिए पकने दें। लो फ्लेम पे आप बनाइएगा, हाई पे ना बिल्कुल भी कीजिएगा अगर फ़र्स्ट टाइम बना रहे हैं तो। मैं भी ये फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही थी, बहुत अच्छा बना था। और अब हम इसके ब्रीक से रेशे करेंगे, ठीक है जो बिल्कुल ऐसे
जब सूप हम पिए तो हमारे जो मुँह में
तो उसमें हाँ थोड़ी थोड़े से ना चिकन के आए पीसेस, बड़ा फिर अच्छा लगता है।
पीसेस
ये आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, मीन्स के ना ये गरम गरम ही करने, जब चिकन ठंडा हो जाता है ना तो फिर ये ऐसे नहीं होते।
काफ़ी मुश्किल होता है।
जी, फिर मुश्किल से करना पड़ता है, इसी इसी वजह से गर्म है जब तब भी करें। यहाँ पे बहुत ज़्यादा चिकन गर्म था, इसी वजह से मेरे से हो नहीं थे पा रहे, फिर भी मैंने किए।
आपको
यहाँ पे मैंने शॉर्ट क्लिप ली है, मैंने थोड़े से आपको दिखाए हैं, ठीक है, ऐसे करने हैं, इससे भी ब्रेक कर लें अगर आपके पास टाइम है तो, ठीक है जी।
ये इंस्टाग्राम आईडी आई थी, अगर आप फॉलो करना चाहते हैं तो कर सकते हैं।
ये जी ठीक है जी, ये सारे हमने करके रख दिए। अब इसके अंदर ऐड कर देंगे चिकन के पीसेस जो हमने बना कर रखे थे, ठीक है जी, सारे ही ऐड कर देंगे। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो ये चीज़ें आप ज़्यादा भी रख सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स वेल करेंगे।
यही मेन इम्पोर्टेंट पार्ट होता है कि हमने इसको अच्छे से मिक्स वेल करना होता है।
हम्म, जी, ये साथ साथ आप मिक्स करते जाएंगे ना तो ये ज़्यादा अच्छा बनता जाएगा। इसके अंदर सारे स्पाइसेस ऐड करेंगे। ये ज़ीरा था, नमक था और ब्लैक pepper, ठीक है जी।
ब्लैक pepper,
अच्छे से इसे फिर से दोबारा से मिक्स करेंगे क्योंकि मिक्स करना बहुत ज़रूरी होता है, सारी चीज़ों के अंदर टेस्ट आ जाए, ठीक है जी। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी जी, नहीं नहीं वन नहीं टू सही है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं क्योंकि अपनी अपनी मर्ज़ी।
विनेगर वन टेबल स्पून, आप टू भी डाल सकते। ये हमने चिली सॉस ऐड किया है,
टू टेबल स्पून, सब टू टेबल स्पून मैंने ऐड किए हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी, आप जितना स्पाइसी चाहते हैं या कम या ज़्यादा। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो कम है, अगर अपने लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा, ठीक है जी। ये है,
कॉर्नफ्लावर, और इसमें हम पानी ऐड करेंगे,
ये टू टेबल स्पून थे कॉर्नफ्लावर के, और इसमें पानी थोड़ा सा ऐड किया है, इसके अंदर सूप के अंदर ऐड करेंगे ताकि इसकी ना थिकनेस आ जाए, ठीक है जी, ज़्यादा थिक हो जाए जी।
थिकनेस आ जाए। ये बैटर थोड़ा सा हमने थिक बनाया,
मेरा ना थोड़ा सा कम हो गया था, इसी वजह से मैंने ना दोबारा भी इसके अंदर ऐड कर लिया था, वो मैंने नहीं क्लिप इसके अंदर ऐड की, मैंने एक ही मरतबा में दिखा दिया क्योंकि फिर ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाती इसी वजह से, ठीक है जी। अच्छे तरीके से या इस स्टेज पे आके ना आपने ना मतलब कि इसको हिलाते रहना है मुसलसल पाँच मिनट तक, क्योंकि अगर आप नहीं ना ऐसा करेंगे फिर एक जगह पे ना रह जाएगा कॉर्नफ्लावर, तो इसी वजह से इसे ना फिर आपको मिक्स करते रहना है, ठीक है जी।
मिक्स वेल करते रहें।
ये ना आहिस्ता आहिस्ता थिक होता जाएगा।
इसके अंदर
एग हम ऐड करेंगे।
आप टू या थ्री भी ऐड कर सकते हैं। मेरे पास उस टाइम पे वन था, इसी वजह से मैंने फिर वन ही कर दिया।
लेकिन इंग्रेडिएंट्स के हिसाब से वन ही ऐड करना बनता है।
क्योंकि जि, जिस हिसाब से जितना सूप बना रहे थे उतना ही मैंने ऐड किया। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। ये देखें आहिस्ता आहिस्ता थिक होना शुरू हो गया।
थिकनेस होना
ये अब देखें ज़रा फाइनल मतलब मीन्स इसका टेस्ट तो मैं कहती हूँ छोड़ दे, बहुत कमाल का था। ये मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया और यकीन जाने बहुत अच्छा बना था। तो इसी वजह से मैंने सोचा कि क्यों ना आप सबके साथ वीडियो शेयर की जाए और ये है हमारा फाइनल लुक।
ये वीडियो
ठीक है जी, कैसा लगा आप सबको? उम्मीद है कि आप सबको अच्छा लगे। अच्छा
अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना भी मत भूलिएगा, क्योंकि आपको हमारी ऑल नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।
और दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। जी, और दुआ में ज़रूर याद रखिएगा और आप सबको हमारी तरफ से एडवांस में ईद मुबारक। <laughs> ख्याल रखिएगा अपना, बाय।